सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप whatsapp यूज़ करते हैं और whatsapp में आपको जो देखने को मिलता है ऑडियो चैट का ऑप्शन, तो उसको कैसे आप रिमूव करेंगे आ, मैं आपको वही बताने वाला हूँ। तो जैसे कि आपने अपडेट कर लिया है अपने whatsapp को, या फिर कई बार ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है, तो आपको ये ऑप्शन आ जाता है न्यू वर्जन के अंदर आपको ऑडियो चैट का ऑप्शन मिल जाता है। आप इसको रिमूव करना चाहते हैं, हटाना चाहते हैं परमानेंटली, तो कैसे इसको हटाएंगे वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसको रिमूव करने के लिए जो आपका चैट का और चैट ऑडियो का ऑप्शन है, वॉइस चैट जिसको हम बोलते हैं, तो इसको रिमूव करने के लिए आप सिंपल से स्टेप्स को फॉलो कर लीजिएगा। जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगा उसको फॉलो करिएगा और ये आपका रिमूव हो जाएगा और आप इजीली जो है अपना नॉर्मल यूज़ कर पाएंगे whatsapp को। जैसे कि मेरे whatsapp में आपको ओपन करके दिखा देता हूँ एक बार, देख भी सकते हैं यहाँ पर आ, मुझे यहाँ पर शो हो रहा है। आपके आ, आपको भी अगर इस तरह से शो हो रहा है तो आपको क्या करना मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपको किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले एक काम कर लीजिएगा, whatsapp को ओपन करिएगा, सेटिंग में आ जाइएगा। सेटिंग में आने के बाद आप चैट्स पर क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ पर चैट बैकअप पर आ जाइएगा। जो भी चैट वगैरह है उसका बैकअप ले लीजिएगा आप सबसे पहले, आ, क्योंकि आप में आपको यहाँ पर जो है अपना whatsapp जो है नए तरीके से डाउनलोड करना पड़ेगा, तो इसलिए अपना चैट बैकअप ज़रूर ले लीजिए। जो भी इम्पोर्टेंट मीडिया वगैरह है सारा बैकअप ले लीजिएगा। जैसे आप बैकअप ले लें, बैकअप कंप्लीट हो जाए, किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा। मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर मुझे लिखना है whatsapp whatsapp ओल्ड वर्जन। ये जैसे मैं लिखता हूँ मेरे सामने बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाती हैं। सबसे पहले जो भी लिंक मिलेगा उस पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे मैं इस पर क्लिक कर लिया है, स्क्रॉल करिएगा, बहुत सारे वर्जन्स देखने को मिल रहे हैं। आ, तो यहाँ पर आप जो है 10 से 15 दिन पुराना कोई भी वर्जन उठा लीजिएगा, उसको यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड पर क्लिक कर दिया मैंने और ये जो है वर्जन जो है ओल्डर वर्जन डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अब इस ओल्ड वर्जन को मुझे इंस्टॉल करना है अपने मोबाइल में। ये तभी इंस्टॉल हो पाएगा जब आपका पुराना वाला जो है whatsapp आप अनइंस्टॉल करेंगे। इस बात का ध्यान रखिए, पहले अनइंस्टॉल कर लीजिएगा फिर इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। ओल्ड वर्जन को जैसे आप इंस्टॉल करेंगे उसके अंदर आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा।
तो ये परमानेंट तो है गाइस, पर ज़्यादा दिन तक ये नहीं चलेगा, क्योंकि आपको सबको पता है आपको यहाँ पर अपडेट करना ही पड़ेगा अगर आपको अपडेट आ जाता है तो। जब तक यहाँ पर आपको अपडेट शो नहीं होता है या फिर कोई प्रॉब्लम नहीं आती है आपके ओल्ड वर्जन को चलाने में, तब तक आप चलाइए। जब मांग ले तो आप जो है फिर से इसको ओल्ड वर्जन को कर लीजिएगा जैसे भी करके। तो बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care.